होटल जैसा खास्ता samosa घर पर आसानी से बनाए तो कैसे बनेगा, आइए बनाते हैं। एक परात लेंगे और अब हम इसमें 2 cup Maida लेंगे। Maida को हमने छान करके लिए हैं। मोयन के लिए घी लेंगे। घी हमने 3 बड़े चम्मच लिए हैं, आप चाहे तो तेल भी ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच Ajwain लिए हैं, इसे थोड़ा हम क्रश करके डालेंगे। Ajwain का फ्लेवर samosa में बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब हम Maida में अच्छे से मिला लेंगे। इसे 2 मिनट के लिए थोड़ा अच्छे से मिला लेंगे। इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर और इसका एक डो तैयार करेंगे। तो ये हमने डो को तैयार कर लिए हैं। अब हम कॉटन कपड़े को थोड़ा गीला करके और उसे ढक करके 15 से 20 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट होने के लिए रख देंगे, ताकि Maida जो है अच्छा से सॉफ्ट हो जाए। तब तक हम samosa के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो एक पैन को गरम करेंगे और इसमें 2 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन को कूट करके डालेंगे। इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। कुछ सेकंड के लिए अदरक लहसुन को पका लेंगे ताकि इसमें का कच्चापन निकल जाए। 3 से 4 हरा मिर्च डालेंगे। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब हम कुछ मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच Chat masala डालेंगे, या आप आमचूर का पाउडर ले सकते हैं। इससे samosa का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मसाले को हम अच्छे से पका लेंगे। अब हम इसमें आधा बाउल मटर डालेंगे और ये फ्रोज़न मटर है तो मसाले के साथ इसे भी अब हम पका लेंगे। मसाले अच्छे से पक गए हैं तो अब हम इसमें आलू डालेंगे। यहाँ पर हमने 4 आलू को थोड़ा मोटे में फोड़ करके ले लिए हैं। तो इसे हम पूरा मैश नहीं किए हैं, इसे थोड़ा मोटे में ही फोड़ लेंगे। इसे samosa का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, होटल जैसा samosa का फ्लेवर आता है। तो ये अच्छे से अब हम मसाले में आलू को मिक्स कर लेंगे। तो इस प्रकार हम आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू में।
बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। आलू के साथ इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला भी रेडी हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर डो भी सेट हो गया है। तो अब हम कपड़ा को हटा देंगे और थोड़ा सा हाथ में तेल लेंगे और डो में अच्छे से मिला लेंगे। अब हम बड़े पीस में इसका लोई निकालेंगे। तो इस प्रकार से हम बड़े लोई में से छोटे छोटे पीस में लोई काट लेंगे। तो जितना हम रोटी के लिए लोई लेते हैं सेम उतना ही बड़ा हम लोई लेंगे। तो छोटे छोटे टुकड़े में लोई काट लेंगे हम और एक लोई लेकर और इसे इस तरीके से हम गोल करेंगे। जिस तरीके से हम रोटी के लिए गोल करते हैं तो सूखा मैदा लिए हैं और दूसरे बाउल में पानी लिए हैं। तो लोई को हम सूखे मैदा में अच्छे से कोट करेंगे। और जिस प्रकार हम रोटी या पूड़ी को बेलते हैं, ठीक उसी प्रकार से इसे भी हम बेल लेंगे। तो इस प्रकार पूड़ी की तरह हम इसे बेल लिए हैं। एक चाकू के मदद से इसे बीचों बीच काट लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी लगाएंगे, ये ऊपर के भाग में थोड़ा सा पानी लगाएंगे। अब हम इसे इस प्रकार मोड़ लेंगे और इसे चिपका लेंगे। अगर आप पानी नहीं लगाएंगे तो samosa तेल में तलते समय खुल जाएगा। तो अब हम मसाले भरेंगे। तो मसाले से एक चम्मच लेंगे और इस तरह हम इसे भर लेंगे। थोड़ा सा पानी इसके ऊपर भी लगाएंगे ताकि समोसे जो है अच्छे से चिपक जाएं। तो इस तरीके से हम इसे samosa का शेप दे देंगे। और ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक samosa का शेप बनकर तैयार हो गया है। तो एक प्लेट में इसे हम रख लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरा samosa भी तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा पानी लगाएंगे और इस तरीके से हम इसे मोड़ेंगे और इस तरीके से इसे हम चिपका लेंगे ताकि अच्छे से चिपका लेंगे ताकि खुले ना तेल में जाकर। और इसमें मसाले डालेंगे। तो एक से डेढ़ चम्मच इसमें हम मसाले डालेंगे छोटे चम्मच से।
और ऊपर के साइड में इसे थोड़ा सा पानी लगाएंगे इसमें और इसे भी हम samosa का शेप दे देंगे। और ये दूसरा samosa भी बनकर रेडी हो गया है। तो सारे समोसे को हम इसी प्रकार से बना लेंगे। और ये samosa जो है सेम होटल के जैसा samosa लगेगा, आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सारे समोसे को हमने बना करके रख लिए हैं। अब हम चलते हैं तलने के प्रोसेस में। तो तेल को हमने गरम कर लिया है। तेल को थोड़ा अच्छे से गरम करेंगे और गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। एक एक करके समोसे को कढ़ाई में डाल लेंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। जब एक साइड समोसे सिक जाएंगे तब हम इसे पलटेंगे और इस प्रकार हम समोसे को अच्छे से पलट करके और पका लेंगे। समोसे जो हैं अच्छे से तल गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और ये रहा होटल जैसा क्रिस्पी samosa. आप आसानी से घर पे बना सकते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। सारे समोसे को हमने तल लिए हैं और ये आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी करारे का समोसे बनकर रेडी हो गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ।